तीन शब्द है, एक है मकान, एक है घर, एक है परिवार। मकान उसे कहा जाता है जो ईंट चूने पत्थर का बनता है, जहां पर आदमी रहता है और उसकी बीबी बच्चे रहते हैं। आप तोल लीजिएगा आप कहां रह रहे हैं। अगर आप आपकी बीबी बच्चे रह रहे हैं तो आप एक मकान में रह रहे हैं। घर वो होता है जहां पर मम्मी पापा भी साथ में सम्मानपूर्वक रखे जाते हैं, उसका नाम क्या है? जोर से बोल लो, घर है। अभी आप ही तोलना, आप मकान में है कि घर में? आप में से लगभग 80% लोग ऐसे हैं जो मकान में चले गए, उनका घर उनके पास नहीं है, वो एक मकान में रह रहे हैं, ईंट चूने गारे के निर्मित हुए मकान में रह रहे हैं। अगर आपके मम्मी पापा आपके साथ नहीं हैं तो आप एक मकान में रह रहे हैं, और वो अगर आपके साथ हैं तो आप घर में रह रहे हैं, और अगर आप तीनों भाई साथ रहते हैं तो आप परिवार में रह रहे हैं। सोच लो, आप परिवार के प्रेम में रह रहे हैं, घर के घरौंदे में रह रहे हैं, या मिट्टी के मकान में रह रहे हैं। तीनों विकल्प हमारे पास हैं, हम ही निर्णय करें कि आखिर हम कहां रह रहे हैं। एक युवक हमें अपने घर लेके गया, कहा बाप जी मैंने नई कोठी बंगला बनाया है, आप चरण रख दो। हमने कहा चलो। हम उनके घर गए तो जाकर बड़ा सुकून मिला, अच्छा लगा, क्योंकि घर के बाहर लिखा हुआ था मातृ छाया, बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ था मातृ छाया, मकान का नाम था। मन को बड़ा अच्छा लगा कि इस कलयुग में भी लोग अपने मकान का नाम मातृ छाया के नाम से, समझ गए ना मातृ छाया का मतलब, मकान का नाम था, मां के नाम पर मातृ छाया। अंदर गए तो देखा अंदर में केवल एक छोटा बच्चा था, खूबसूरत उसकी पत्नी थी और वो खुद था, बस। तीन लोग घर में थे। हमने आहार वगैरह लिया, इधर उधर देखा, हमने कहा भाई कोई घर में नहीं है, नहीं होंगे मम्मी पापा, कोई दुनिया में नहीं होंगे। जब रवाना होने लगे तो हमने कहा आपके आदरणीय मम्मी पापा जी, कहा बाप जी पिताजी तो करीबन 18 साल पहले चले गए, माँ है। मैंने कहा अच्छा माँ दूसरी भाई के पास रहती होगी। नहीं नहीं मैं एक ही संतान हूँ। मैंने कहा एक ही संतान है तो मम्मी कहाँ है? कहा बाप जी पुष्कर के पास गांव में रहती है, और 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 हम, मैं और ये और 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 मेरा बच्चा, हम तीन लोग यहाँ रहते हैं। मैंने कहा यार गजब की बात करते हो, अकेली माँ गांव में रहती है और आप यहाँ बड़े शहर में आलीशान बंगले में रहते हो, ऐसा आखिर क्यों? कहा बाप जी इसके और उनमें नहीं बनती है। इसके का मतलब समझ गए, मैं नहीं हूं उसके में, कोई और है उसके, हैं? इसके और उसमें उनमें नहीं बनती है। हमने कहा मतलब आदमी कितना दुर्भाग्यशाली होता है जब पत्नी और उसके मां के आपस में न बने तो वो मां को छोड़ आता है और पत्नी को ले आता है, पुण्य को छोड़ आता है और पसंद को साथ में ले आता है। ये जीवन का अभिशाप है। जो पुण्य था जिंदगी में याद रखना, पत्नी आपकी पसंद है पर माता पिता आपके पुण्य हैं, और पुण्य को नजरअंदाज मत कर देना। जब जिंदगी में पसंद आपके हाथ लग जाए मेरे भाई, पत्नी भगवान का दिया हुआ उपहार है, प्लीज उसे खूब प्रेम दीजिए, पर इतना सा जरूर याद रखना, पत्नी तो भगवान का दिया हुआ उपहार है, पर माता पिता उपहार में आए हुए भगवान है। पत्नी हमारे लिए भगवान का उपहार बन सकती है, पर माता पिता उपहार में आए हुए भगवान है। प्लीज अगर अब तक हमसे कोई चूक हो गई तो हो गई, ईश्वर हमें माफ करे, पर हमारे हाथ से अगर मां और पापा अगर नजरअंदाज हो रहे हैं तो प्लीज आज ही जाइए उनके पास, उनके चरणों में धोख लगाइए, सॉरी कहिए, माफी मांगिए। जो बेटा अपने मां बाप के चरणों में झुकता है वो दुनिया में महान आदमी होता है। माता पिता को सॉरी कहने में संकोच मत खाइए, क्योंकि आप पर उनका ऋण है, कर्ज है। दुनिया में आदमी पर पत्नी का कभी कर्ज नहीं होता, साले का कभी कर्ज नहीं होता, भाई का कर्ज हो या ना हो, अरे पति का भी पत्नी पर कर्ज नहीं होता, पर दुनिया में अगर जीता जागता किसी का कर्ज होता है तो आदमी के मां बाप का उस पर कर्ज होता है। घर के बाहर आए हम और बाहर आते वापस हमने मकान पे नजर डाली, बड़ा अच्छा नाम लिखा हुआ था, मातृ छाया। चार कदम आगे चले और वापस घूमकर हमने युवक के कंधे पे हाथ रखा और हाथ रख के कहा कि भैया आपका मकान बड़ा सुंदर है, पर इसका नाम हमारे दिमाग में और सुंदर आया है। कहा गुरुजी बताओ बताओ बताओ, आप जो कहेंगे वो नाम रख दूंगा। अरे है क्या, स्टील के अक्षर हैं, चार हजार रुपये लगे हैं और लगा दूंगा, आपकी बात रख लूंगा। मैंने कहा अगर रख सकते हो तो हमारे कहने पर इस मकान का नाम मातृ छाया नहीं, अगर रख सकते हो तो इस मकान का नाम पत्नी छाया रखो। जिस मकान में मां की छाया नहीं पड़ती उस मकान का नाम मातृ छाया रखने का अर्थ क्या है? जिस मकान में मां की छाया नहीं है उस मकान का नाम मातृ छाया रखने का अर्थ क्या है मेरे भाई? लोग कहते हैं छोटा परिवार सुखी परिवार, मैं कहूंगा प्रेम भरा जो परिवार होता है वो सुखी है। पांच भाई है तो कोई खास बात नहीं और दो भाई है तो कोई खास बात नहीं, भाई आप कितने ये खास बात नहीं। अगर आप दो भाई आपस में प्रेम से रहते हैं तो दुनिया की ताकत आपकी मुट्ठी में है। Lalit Prabh और चंद्रप्रभ की जिंदगी की सबसे बड़ी एक ही ताकत है कि वो दोनों भाई हमेशा प्रेम से और साथ साथ रहते हैं। इससे बड़ी ताकत कोई नहीं हो सकती। सबसे बड़ी ताकत है ये। एक भाई दो हाथ, एक भाई दो हाथ, दो भाई गले मिल गए, इसी का नाम है चार भुजानाथ। ताकत बढ़ गई। मेरे भाई आओ थोड़ा सा अपने अपने घर को हम स्वर्ग बनाते हैं, परफेक्ट बनाते हैं, अपने अपने रिश्तों को। आज जो मैं मुख्य बात कर रहा हूं वो रिश्तों को मिठास घोलने की बात है। रिश्ते तो हमारे पास हैं, बस इतना सा देखता है वो जिंदे हैं कि मरे हुए हैं, बस। रिश्ते सबके हैं, मामा भी है, काका भी है, भाई भी है, देरानी भी है, जेठानी भी है, मम्मी भी है, पापा भी है, पत्नी भी है, रिश्ते सबके पास हैं। इसलिए मैं कोई रिश्ते नहीं बना रहा हूं, आपको रिश्तेदार नहीं दे रहा हूं, पर मैं ये कोशिश करूंगा जो रिश्ते हमारे थोड़े मरते जा रहे हैं, मूर्छित होते जा रहे हैं, बेहोश होते जा रहे हैं, बीमार पड़ते जा रहे हैं, आईसीयू में चले गए कहीं के रिश्ते तो कई लोगों के रिश्ते इतने रिसने लग गए हैं कि ऊपर का पात्र खाली हो गया, इतने छेद हो गए हैं कि रिश्ते रिसने लग गए हैं। और कई लोगों के रिश्ते तो आयुष्य तक पहुंच गए, मरणासन्न हालत में टूटे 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 टूटे। आंखों की शर्म है सो दो भाई साथ बैठे हैं और दोनों ने सोच रखा है कब मौका मिल रहा अलग हो जाए। आयुष्य में पहुंच गए हैं। जब दीवार में दरार पड़ती है ना तो दीवार गिरती है, पता है, सब बोल लेना, दिमाग में याद कर लेना। जब दीवार में दरार पड़ती है तो दीवार गिरती है, जब मन में दरार पड़ती है तो घर में दीवार खड़ी होती है। ये फर्क है। दीवार में दरार पड़ेगी तो दीवार गिरेगी, पर मन में अगर दरार पड़ेगी तो खड़ी हो जाएगी। अपने अपने घर को, अपने अपने परिवार को, अपने अपने घर गृहस्थी को थोड़ा सा हम मिठास से भरते हैं। देख लीजिए, परिवार में आपके कारण किसी भी सदस्य के आंख में आंसू तो नहीं आते हैं। नंबर एक, तौलना है हमें अपने आप को, मैं परिवार में किस भूमिका में हूं। अगर आप सास भी हैं, तौल लें, कभी आपके कारण आपकी बहू की आंख में आंसू तो नहीं आए। अगर आए हैं, प्रायश्चित कीजिए। अगर आप बहू हैं, तौल लीजिए कि आपके कारण कभी आपकी सास की आंख में आंसू तो नहीं आए हैं। अगर आए हैं, प्रायश्चित कीजिए, अपने आप को ठीक कीजिए, अपने आप को परफेक्ट कीजिए। मुझसे ये दोष हुआ, ठीक वैसे जैसे चींटी पांव के नीचे मरी कि मकोड़ा पांव के नीचे मरा, और मैंने उसका गुरु महाराज से प्रायश्चित लिया। अगर आपकी जिंदगी में कभी आपके कारण आपकी सास के आंख में आंसू आए हैं तो प्लीज आप जाइए किसी संत के पास, साध्वी जी महाराज के पास, और जाकर कहिए गुरु जी मुझे प्रायश्चित दीजिए, एक बार मेरी कारण मेरी सास के आंख में आंसू आए। घर में ऐसे मत रहो कि आपके कारण किसी की आंख में आंसू आए, घर में ऐसे रहो कि आपके लिए किसी की आंख में आंसू आए। अगर आपके कारण आपकी सासू माता के आंख में आंसू आते हैं, ये पाप है, पर आप पीहर चले गए और आपकी याद में आपकी सासू माता के आंख में आंसू आते हैं, ये आपके जीवन का पुण्य है। इससे बड़ा धर्म और कोई नहीं है। अगर आपके लिए बस पहला प्रयास घर का सदस्य हर ये व्यवहार करे कि मेरे कारण कभी किसी की आंख में आंसू ना आए, कभी किसी का मन ना दुखे, कभी किसी के मन को तकलीफ ना हो, कभी किसी के मन को पीड़ा ना पहुंचे, अपने व्यवहार को इतना सद्व्यवहार बनाए रखिए। शांति प्रिय जी हैं, आज इनको संत बने हुए बारह साल हो गए होंगे, ग्यारह साल पूरे हो गए हैं, पर शायद ग्यारह साल में ऐसा एक भी मौका नहीं आया होगा जब आंख में आंसू आना तो दूर, जब इनका चेहरा कभी उदास भी हमने होने दिया होगा। जिनके साथ रहते हो माहौल ऐसा बना के रखो, मिठास ऐसा घोल के रखो कि तुम नहीं हो तो उसकी जिंदगी खाली हो जाए।
आपके कारण कभी किसी के आंख में आंसू ना आए। तोल लो, आज मूल्यांकन का दिन है, चिंतन का दिन है, अपने आप को तोलने का दिन है, प्रायश्चित का दिन है, अपने आप को सुधारने का दिन है। स्वयं अपने आप को टटोलेंगे कि मेरे कारण में कि प्यारी सासू मां, उसकी आंख में कितनी बार आंसू आए, मेरे कारण मेरी प्यारी बहू जिसने मेरे बेटे के घर को बसाया, उसकी आंखों में कितनी बार आंसू आए। टटोलने का दिन है, मूल्यांकन कर लें, हम सब आपस में मूल्यांकन कर लें। पहले जमाना था, आज तो पिता थोड़ा सा कुछ टोक देना, बेटा सीधा पापा से पूछता है, पापा जी हम्म क्यों आप क्यों डांट रहे हो, आप क्यों आका करते हो, आप शांत रहो ना, मम्मी आप नहीं समझते। बेटे एक मिनट में अपने मम्मी को समझाते हैं, मम्मी आप नहीं समझते, आप चुप रहो। एक मिनट में एक तीस साल का बेटा अपनी पैंसठ साल से मां से कहता है, मम्मी आप चुप रहो, आप नहीं समझते, पापा पापा प्लीज आप नहीं समझते हो। जिन्होंने आपको समझना सिखाया उन्हीं को हम ना समझ बनाते हैं। अपने बच्चों को मैं तो कहा करता हूं, इतने समझदार मत बनाना कि वो आपको ना समझदार समझने लग जाए। और मेरे बच्चों, जिंदगी में इतने लायक कभी मत बन जाना कि मां बाप को भी नालायक समझने लग जाओ। इतने लायक कभी मत बन जाना, इतने समझदार कभी मत जाना कि बूढ़े मां बाप को बुद्धू समझने लग जाओ। पहले पिता कोई वचन देता था तो उसको पूरा करने के लिए बेटा वनवास जाता था। भाई अगर वनवास जाता था तो भाई का साथ निभाने के लिए छोटा भाई उसके साथ वनवास जाता था। मेरे भाई, जीवन का राज खोल रहा हूं। मैं संत बन गया अपने मम्मी पापा के साथ, केवल ग्यारह वर्ष का था। और मेरे परिजनों को पता है मैं बचपन में पढ़ने में कमजोर था, ज्यादा पढ़ना लिखना आता नहीं था। आप ये मत समझना इस कारण मुझे संत बना दिया गया, ऐसा मत समझना। सीधा साधा बच्चा था, आज भी भोला ही हूं वैसे तो। खास बात ये बता रहा हूं, मेरे बड़े भाई जो मुझसे केवल जिंदगी में तीन साल बड़े थे, उन्होंने केवल इस बात के लिए संत जीवन स्वीकार किया कि मेरा एक भाई मम्मी पापा के साथ संत बना है, कल मम्मी पापा बड़े बुजुर्ग होकर कब दुनिया से विदा हो जाएंगे, मेरा वो भाई अकेला ना पड़ जाए। तो मेरे बड़े भाई ने अपने जीवन का सबसे बड़ा त्याग किया और वो संत बने और चंद्रप्रभ महाराज कहलाए। ठीक है ना। हम जब दोनों भाई संत बन गए तो गुरुजी महाराज, जिस धर्म में हम संत बने हैं वहां पर व्यवस्था है, सब संत अलग-अलग पात्र में खाते हैं, सब लोग अलग-अलग पात्र में खाते हैं।
तो पर हमारी तो आदत बचपन से कुछ ज्यादा ही हम भाई भाई प्रेम से रहते रहे। आपको जानकर आश्चर्य होगा, जिस घर में हमें पैदा होने का सौभाग्य मिला उस घर की सबसे बड़ी अमीरी ये थी कि 60 साल के भाई को 58 साल का भाई भी घुटने टिका के प्रणाम करता है। 60 साल के बड़े भाई को 58 साल का छोटा भाई, 2 साल का फर्क है, पर वो भी कभी खड़े खड़े प्रणाम नहीं करेगा, क्योंकि भाई भाई होता है। अगर प्रेम से रहे तो भाई से बड़ा भगवान दुनिया में कोई नहीं होता है। भाई भाई होता है। संत बन गए। और राज की बात इतनी सी है, जब हम संत बने तो हमारी बचपन की आदत थी, हम दोनों भाई एक ही थाली में खाना खाते थे बचपन से ही, बहुत प्रेम से रहे हैं। राम लक्ष्मण की कहानियां रामायण के आदर्श रही, पर हमारा जीवन पूरे देश भर के लिए आदर्श रहा। हम दोनों भाइयों ने आज तक मुझे अपनी ज़िंदगी में, चंद्रप्रभ जी महाराज मुझसे 3 साल बड़े हैं, पर जहां तक मुझे याद है आज तक मेरे बड़े भाई ने मुझे ज़िंदगी में टोका नहीं। कितनी बड़ी बात है। एक बार भी अगर मैं कहूंगा मैंने वहां पर 21 लाख बोला है तो कहेंगे कंजूस के कंजूस रह गए, 51 लाख बोलते तो आपके बाप का क्या जा रहा था। कभी भी जिंदगी में टोका नहीं। और नंबर 2, कभी भी मुझसे क्यों क्या कैसे नहीं पूछा। नंबर 3, पूरी जिंदगी में खासियत बता रहा हूं, जब भी उन्होंने गिलास उठाई होगी पानी पीने के लिए, आज तक पूरी जिंदगी में एक मौका ऐसे नहीं आने दिया। पहले अपने छोटे भाई को पानी की गिलास पिलाई होगी, उसके बाद ही मुंह में डाली होगी। इससे पहले आज तक जिंदगी में शायद एक बार भी उनके मुंह में पानी की गिलास न गई होगी। इतने प्रेम से हम रहते हैं, हमने पूरी जिंदगी में आपस में एक दूसरे को क्यों क्या कैसे नहीं पूछा। जो एक ने कह दिया, कभी भी भाई भाई के प्रेम को निभाने के लिए कभी भी क्यों क्या कैसे किस लिए ये प्रश्न जिंदगी में नहीं आने दिए, कभी भी नहीं आने दिए, आज तक कभी नहीं। आप दो भाई तो दिन में ऑफिस में साथ रहते होंगे, रात को सबके रूम बेडरूम अलग-अलग हो जाते हैं। हमें सौभाग्य मिला, ईश्वर ने, माता-पिता ने बचपन में संत जीवन प्रदान किया। हम गौरव करते हैं, हम उस माता-पिता की संतान हैं जिन्होंने आत्म कल्याण के लिए बुढ़ापे में संत जीवन स्वीकार किया। और इतना ही नहीं, वसीयत में हर माता-पिता वसीयत में अपनी संतान को कुछ न कुछ देते हैं, किसी को मकान, किसी को दुकान, किसी को ऑफिस, किसी को गहने। हमें इस बात का गौरव है, हमारे माता-पिता ने बुढ़ापे में संत जीवन स्वीकार किया और वसीयत के रूप में हम दोनों भाइयों को संत जीवन प्रदान किया। भाई भाई प्रेम से रहो। वो जमाना था जब एक बेटा अपने पिता के आन बान शान और वचन को रखने के लिए वनवास को जाने को तैयार हो गया। वो जमाना था जब भाई भाई का साथ निभाने के लिए 14 साल जो भाई भाई आज अलग हो जाते हैं ना, छोटी मोटी बात को लेकर आपस में अलग हो जाते हैं, उन सारे भाइयों को मैं जीवन का पाठ पढ़ाना चाहूंगा। अपने उस राम लक्ष्मण के प्रेम और त्याग को याद कीजिए। अरे राम वनवास में गए तो कोई खास बात नहीं थी, पिता का वचन था, पर लक्ष्मण क्यों गया? बोलेंगे बोलेंगे क्यों गया, बोलेंगे बोलेंगे बोलेंगे। लक्ष्मण को कोई वचन नहीं था, लक्ष्मण को कोई आदेश नहीं था, कैकेयी ने लक्ष्मण के लिए कोई वचन नहीं मांगा था, आखिर लक्ष्मण क्यों गया? भाई भाई का साथ निभाने के लिए। अरे माना कि भाई भाई का साथ निभाने गया, पर सीता क्यों गई? इसे कहते हैं पतिव्रता। एक बार अपने आप को तोलो। आपके ससुर दशरथ होते, आपके घर में तीन सासुएं होती, आपके पति को पिता के द्वारा आदेश दिया जाता किसी एक सास का वचन देने पर कि तुम्हें चौदह साल वनवास जाता है, तो आप क्या करते? बोलो। मोबाइल दे देते, आप भी मोबाइल ले जाओ, मैं पीहर चली जाती हूं, हैं, हैं? मोबाइल से बातचीत करते रहना, जब नेटवर्क हो तो बातचीत करते रहना।